अमेरिका में आरक्षड को लेकर दिये राहूल गांदी के एक बयान ने भारत की राजनीती में हलचल पैदा कर दी है राहूल गांदी ने कोटा पर एक सवाल में जवाब कहा कि जब यारक्षड को खत्म करने का सही समय नहीं आया उन्होंने इस जवाब को लेकर विवार्थ पैदा हो गया और अब होम मिनिस्टर अमिश्चा ने उन पर तीखामला बोल दिया है अमिश्चा ने कहा कि आरक्षड समाप्त करने की बात करके राहूल गांदी एक बार फिर कॉंग्रेस का आरक्षड विरोधी चैरा सामने लाए है राहूल का बयान शेत्रवाद, धर्म और भाशा के आधार पर दरार पैदा करने की कॉंग्रेस की राजनीती को उजागर करता है ग्रेमंत्री ने विस्तार से अपनी राय एक्स पर लिखी उन्होंने लिखा देश विरोधी बाते करना और देश को तोड़ने वाली ताकतों के साथ खड़े होना राहूल कांदी और कॉंग्रेस पार्टी की आदत्स बन गई है चाहे जम्मू कश्मीर में जेके एंसी के देश विरोधी और आरक्षड विरोधी एजेंडे का समर्थन करना हो या फिर विदेश मंचो पर भारत विरोधी बाते कहना हो राहूल कांदी ने देश की सुरक्षा और भावना को हमेशा हाथ किया भाशा से भाशा, शेत्र से शेत्र और धर्म से धर्म में भेदबाव लाने की बात करना राहूल कांदी की विभाजन कारी सोच को दर्शाता है इसके आगे वो बोलते हैं कि राहूल कांदी ने देश से आरक्षड को समाप्त करने की बात कहकर कॉंग्रेस का आरक्षड विरोधी चेरा एक बार फिर देश के सामने रख दिया मन में पड़े विचार और सोच किसी ना किसी माध्यम से बाहर आ ही चाते हैं मैं राहूल गांदी को बताना चाता हूँ कि जब तक भाजपा है आरक्षड को कोई छू भी नहीं सकता और देश की एकता के साथ खिलवार नहीं होगा अमिच्छा ने कहा कि चाहे जम्मू कश्मीर में नाशनल कॉंफरेंस के राष्ट विरोधी एजेंडे का समर्तन करना हो या फिर इसकी बात हो या विदेश में भारत विरोधी टिपड़ी करना राहूल ने देश की सुरक्षा को खत्रे में डाला है उन्होंने कहा कि भारत को बातनी की साज़श रचने वाले ताकतों के साथ खड़े होना और देश विरोधी बयान देना राहूल गांदी और कॉंगरिस की आदद बन चुकी है राहूल गांदी ने एक सवाल के जवाब दिया और कहा कि भारत में आरक्षड खत्म करने का सही समय नहीं आया हम इसके बारे में तब विचार करेंगे जब भारत एक अच्छी जगे बन जाएगा उन्होंने जॉर्ज़ टाउंस यूनिवरस्टी के चात्रों को बातचीत में कहा कि भारत में जब हालात भेतर होंगे और सभी उनके अधिकार पहुंच आएंगे तब इस बारे में विचार किया जाएगा मायावती भी राहूल गांदी के बयान से खफा है याद दिलाया कि UPA के दोर आरक्षड को लेकर राहूल गांदी के इस बयान पर बसपा प्रावक मायावती भी बयान आया उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस कभी भी दलितों और OBC को आरक्षड देने के पक्ष में नहीं रही कॉंग्रेस की UPA सरकार नहीं प्रोमोशन में आरक्षड को रूख कर रखा और अब जातिक जनगरना के लिए भी उससे उमीद नहीं की जा सकती ऐसे ब्रेट्स के लिए देखते रहे है निउस वेल इंडिया